Shyam Academy की ओर से मैं सभी विद्यार्थियों का स्वागत करती हूँ। कक्षा आठ में हम आज व्याकरण के जो विभाग है भाषा सज्जता वचन परिवर्तन, उसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम वचन परिवर्तन में ध्यान रखें कि हिंदी भाषा में दो वचन है, एक वचन और बहुवचन। एक एक वचन किसे कहते हैं? जिस शब्द संज्ञा से एक का बोध होता हो उसे एक वचन कहते हैं, जैसे लड़का, घोड़ा, नदी, पाठशाला। इसी प्रकार बहुवचन, जिस शब्द संज्ञा से एक से ज़्यादा का बोध होता हो उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे लड़के, घोड़े, नदियाँ, पाठशाला। इस प्रकार वचन परिवर्तन में एक वचन और बहुवचन। आइए अब हम एक वचन और बहुवचन में उसका परिवर्तित करते हैं और उसकी विशेष चर्चा करते हैं। यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं, उदाहरण दिए गए हैं, आ को ए में परिवर्तित करना, यानी कि ताला, ये उदाहरण है, ताला, ताले, बच्चा, बच्चे, दाना, दाने, कमरा, कमरे। अब ताला शब्द है वो, ये सभी शब्द है वो पुल्लिंग शब्द है। तो इन शब्दों को, यानी कि जो हमने जो शब्द देखे हैं, उदाहरण देखे हैं कि इन शब्दों को पढ़ते चलता पता चलता है कि आकारांत पुल्लिंग शब्दों का हमने बहुवचन बनाने के लिए शब्दों के अंतिम में आ को ए कर दिया गया है। दिए गए शब्द पुल्लिंग है, ताला, ताले, आ को ए में परिवर्तित किया। अब आगे के उदाहरण देखते हैं। अ को ए में परिवर्तित करना, यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं, रात, रातें, दीवार, दीवारें, बहन, बहनें, सड़क, सड़कें। अकारांत शब्द है रात, तो मतलब अ, और उसका ए में परिवर्तित किया तो बहुवचन में परिवर्तित करते हैं, रातें आता है, अ को ए में परिवर्तित किया। और इन पीछे, इन शब्दों के पीछे अनुस्वार लगता है। देखिए रातें के पीछे हमने ऊपर हमने अनुस्वार लगाया है, बहने उसके ऊपर भी अनुस्वार लगाया गया है। तो बहुवचन में एक वचन को बहुवचन में परिवर्तित करते हो तभी आपको इन शब्दों के ऊपर अनुस्वार लगाना है। तो ये शब्द देखकर आपको पता चल जाएगा कि ये शब्द बहुवचन हैं। तो उपयुक्त हमने जो शब्द देखे वो अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का बहुवचन कर करने के लिए हमने शब्दों के अंत में ए को जोड़ दिया है। आगे देखते हैं आकारांत स्त्रीलिंग का ए में परिवर्तित परिवर्तित किया है हमने। तो लता है, ता आकारांत शब्द है, लताएं उसका बहुवचन में परिवर्तित करते हैं तो लताएं लगता है, माला, माला ही। तो इन शब्दों के पीछे जो हमने आकारांत स्त्रीलिंग शब्द हैं उसका बहुवचन में परिवर्तित परिवर्तन किया, इसलिए इन शब्दों के अंत में ए को जोड़ दिया जाता है।
अब ई वाले शब्द हैं, यानी कि ह्रस्व ई, ह्रस्व ई वाले शब्दों के पीछे या लगाते हैं तो बहुवचन बन जाता है। यहाँ पर जो तिथि शब्द है वो ह्रस्व ई वाला शब्द है। तिथि उसका हम बहुवचन में परिवर्तित करते हैं तो या लगता है तिथियाँ, जाति, जाति या चंद्रबिंदी वाला या लगता है। याद रखना बहुवचन में बिंदी आती है, चंद्रबिंदी आती है और अनुस्वार आता है। यहाँ हम देख सकते हैं कि इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में या जोड़कर बहुवचन बनाया गया है। अब यहाँ पर दीर्घ ई वाले शब्द आते हैं। दीर्घ ईकारांत ई को ई करके या में परिवर्तित करते हैं तो यानी सखी शब्द है वो दीर्घ शब्द है, सखी ई दीर्घ है, उसे हम सखी ईया, ईया मतलब ये यहाँ पर जो दीर्घ ई है वो यहाँ पर बहुवचन करने करते समय यहाँ पर ह्रस्व ई हो जाएगा, यानी सखी दीर्घ ई का यहाँ पर हमने ह्रस्व ई में परिवर्तित किया है तो सखियाँ। इसी प्रकार मछली दीर्घ ई है, उसका हम बहुवचन में परिवर्तन करते हैं तो मछलियाँ, ली है वो ह्रस्व ई हो जाएगा मछलियाँ। इसी प्रकार हम उसके और उदाहरण भी ले सकते हैं। तो नदी, नदियाँ, सखी, सखियाँ, मछली, मछलियाँ, डाली, डालियाँ। इसी प्रकार और कई उदाहरण ह्रस्व दीर्घ ई को परिवर्तित करते समय इसका ह्रस्व ई में परिवर्तन हो गया। आगे देखते हैं या का या को यानी चंद्रबिंदी वाला या में परिवर्तन करते हैं तो यहाँ पर पूड़िया, डी ई या है, डिया पुड़िया, तो ई या यानी या शब्द है परंतु एक वचन में या शब्द सिंपल है और बहुवचन में पुड़िया तो या के ऊपर चंद्रबिंदी आती है। इसी प्रकार गुड़िया, या का या में परिवर्तन हुआ है तो पुड़िया चंद्रबिंदी वाला बहुवचन है। इन दो शब्दों को देखकर चंद्रबिंदी वाला हो उसे याद में ध्यान में रखना कि वो बहुवचन है और जिसमें चंद्रबिंदी नहीं है वो एक वचन है। इसी प्रकार उकारांत लेते हैं तो ह्रस्व उ, उकारांत वस्तु उ, उकारांत को ए में परिवर्तित करते हैं, वस्तुएं, ऋतु, ऋतुएं। तो उकारांत वाले शब्दों में, उकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में हमने उ का उ करके ए लगाने से हमें बहुवचन मिलता है। इसी प्रकार दीर्घ उ में भी वही आता है उकारांत, ये दीर्घ उ है, उ वधु उकारांत शब्द है, वधु, वधुएं, जू, जुएं। इसी प्रकार इनके कई और उदाहरण भी आप ले सकते हो।
आगे हम देखते हैं कि अ वाले शब्द, औकारांत वाले शब्द कौन से हैं। औकारांत वाले शब्द है गौ तो गौवे। औकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ए लगाकर बहुवचन बनाया जाता है। यहाँ पर जो अलग अलग शब्द दिए गए हैं ये थोड़े अलग हैं कि प्रजा है तो प्रजाजन है, पाठक तो पाठकगण, लेखक वृंद, अध्यापक वृंद, कविगण, छात्रगण, गुरुजन, श्रोतागण, शिक्षक, शिक्षक वर्ग। यानी कि एक वर्ग, दल या समूह का बोध कराने के लिए कुछ एक वचन शब्दों के अंत में गण, वर्ग, वृंद, जन जैसे शब्द जोड़ दिए जाते हैं। यहाँ पर हमने आज एक वचन और बहुवचन, वचन परिवर्तन की विस्तृत चर्चा की। आगे की वीडियो में हम उपसर्ग और प्रत्यय की चर्चा करेंगे। बाय।